नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी YouTube चैनल में दोस्तों आज किस वीडियो मैं आपको बताऊंगा कि Play Store की ID कैसे बनाते हैं दोस्तों आप सभी के फोन में Play Store जरूर होता है अगर आप Play Store में ID क्रियेट नहीं किये होते हैं तो आप Play Store से कोई भी एप डाउनलोग नहीं कर सकते हैं तो अगर आपके फोन में Play Store का ID नहीं बना हुए तो इस वीडियो को आप लाश्ट तक देखिएगा मैं complete process बताऊंगा कि Play Store की ID कैसे क्रियेट करते हैं तो दोस्तों आप अपने फोन में Play Store की ID बनाने के लिए अपने फोन में Play Store को Open कीजिएगा Play Store Open हो जाने के बाद यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा Sign In पे तो क्लिक कीजिएगा यहाँ पे अब Sign In पे क्लिक कर देने के बाद अगर आपके पास पहले से Gmail ID है तो यहाँ पे आप अपना Gmail ID डाल के Sign In कर सकते हैं लेकिन अगर आपके पास कोई Gmail account नहीं है आप अपना नया Gmail ID क्रियेट करना चाहते हैं तो क्लिक कीजिएगा यहाँ पे Create Account Create Account पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे आपको दो अप्शन मिलते हैं For Myself और For My Child तो आप अपने लिए Gmail ID बना रहे हैं तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा For Myself पे अब यहाँ पे आपको अपना First Name डालना है और इसके बाद यहाँ पे आपको Last Name डालना है तो मैं यहाँ पे अपना First Name और Last Name डालता हूँ First Name और Last Name डाल देने के बाद यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा Next अब next पे click कर देने के बाद यहाँ पे आपको अपना date of birth सेलेक्ट करना होता है यहाँ से आप अपने date of birth को सेलेक्ट कर लीजिएगा मैं यहाँ पे अपना date of birth डाल दे रहा हूँ और इसके बाद यहाँ से आपको month सेलेक्ट करना होगा और इसके बाद आप अपने date of birth का year सेल करना होता है जेंडर अगर आप मेल है तो यहांपर अपना डालना होता है यहांपर आप अपना Gmail ID डाला हूँ यहाँ पर कोई भी यूनिक सा Gmail ID सोच लिजिएगा यहाँ पर यहाँ पर मैं अमीत SSM 555 डाला हूँ इसके बाद आपको क्लिक करना हुआ अगर यह Gmail ID यहाँ पर एक्सेप्ट नहीं करता है तो आप यहाँ पर इसमें थोड़ा बहुत चेंज़ेज कर सकते हैं जैसे कि यहाँ पर देख रहें कि that user name is taken try another यहाँ पर मतलब यह Gmail ID पहले से किसी को ऑल्यवट हो चुका है तो यहां पर मैं इसमें थोड़ा सा चेंजेज कर देता हूं, यहां पर मैं Amit SSM 555 के जगह पर Amit SSM 4x9 कर दिया हूं, और इसके बाद आपको क्लिक करना होगा यहां पर Next पर, यह जीमेल आइडी मेरा Accept हो चुका है, और यहां पर आपको डलना होगा अपना Password, यहां पर कोई आप Strong सा Password select कर लिजेगा, Password कम से कम 8 character का होना चाहिए, और फिर वही Password आपको यहां पर repeat करना होगा, तो मैं यहां पर अपना Password डालता हूं, यहां पर मैं अपना Password डाला हूं, और इसके बाद फिर वही Password यहां पर इंटर किया हूं, इतना कर लेने के बाद आपको क्लि करना होगा, Yes, I am in, तो यहां पर आपका यह Gmail idea है, और इसके बाद आपको क्लिक करना होगा, यहां पर next पर, next पर click कर देने के बाद यहां पर कुछ privacy का condition होता है, आप चाहें तो इसे पढ़ सकते हैं, और इसके बाद आप स्क्रोल डाउन करके नीचे आते हैं, तो यहां पर क्लिक करना होगा, इसके बाद आपको फिर से क्लिक करना होगा, एकक हऊब, यहां पर इसका condition आपको एकसेट करना होता है, तो यहां पर आप क्लिक किजिएगा, एकसेट, अब यहां पर यहां कोई भी option चूच सकते हैं, मैं यहां पर select कर दे रहा हूँ, I am in, यहां से आपक की email id बनके complete हो जाती है यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर क्लिक कर देने के बाद आपकी यह email id सो करेगी इस email id और password को आप कहीं एक जगे पर note करके रख ले future में यह आपके काम आ सकता है अब यह email id बन जाने अपने account कैसे बनाएं उम्मिद करता हैं एक छोटी सी वीडियो आपके काम क्योंकि आपके helpful होगी दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे like कीजिए share कीजिए अपना दोस्तों में WhatsApp फेस्बुक गुरूप में और एसे simple simple वीडियो में अपने चैनल पर लेके आते रह लखिएगा बाइ